Hello students, welcome back to this channel Dinesh sir live study. इस लेक्चर के साथ हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं फिफ्थ चैप्टर मैथ्स वन का Vectors. 2020 में आया हुआ ट्वेल्थ का नया सिलेबस। मैथ्स वन के अंदर स्टार्टिंग के चार चैप्टर्स हमारे कवर हो चुके हैं और ये जो वेक्टर चैप्टर है इसका बेसिक हम लोग इस लेक्चर में देखेंगे। थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे दूं, ये जो वेक्टर चैप्टर है लास्ट ईयर भी था 12th Standard के ओल्ड सिलेबस में। वेक्टर चैप्टर के बाद एक चैप्टर था three dimensional geometry last year, जो इस साल आप लोग को चैप्टर नहीं है, बट उस चैप्टर के कुछ कंसेप्ट जो थे वो वेक्टर चैप्टर के अंदर मर्ज कर दिया गया है। पिछले साल ये वेक्टर जो चैप्टर था इस साल के चैप्टर से थोड़ा छोटा था, इस साल थोड़ा सा कंसेप्ट ज़्यादा डाल दिया गया है। तो मैं सारी चीज़ें आपको बताने वाला हूँ, पूरा बेसिक कंसेप्ट जो वेक्टर का बताने वाला हूँ। तो ये वीडियो लास्ट तक जरूर देखें और अगर आपने पीछे का चैप्टर्स नहीं सीखे हैं तो वो भी सीखते रहें, और ये जो बेसिक लेक्चर ये सीखने के बाद आपको जो एक्सरसाइज वगैरह है वो भी बहुत अच्छे से आ जाएगा। चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले आप देखोगे क्वांटिटी क्या होता है। देखो फिजिक्स में आप सब सीख चुके हो कि Vectors क्या होता है, स्केलर्स क्या होता है, तो फिर भी मैं थोड़ा सा डीप में और जितना ज़रूरत है उतना ज़रूर बताऊंगा। क्वांटिटी, देखो क्वांटिटी होता है क्या, जिसको माप सकते हैं, जिसका मेजरमेंट कर सकते हैं उसको क्वांटिटी बोलते हैं। Length, mass, time, volume, area, ये सब क्वांटिटीज होती है, फिजिकल क्वांटिटी। उसके दो टाइप्स होते हैं। कोई भी क्वांटिटी को हम स्केलर या तो वेक्टर क्वांटिटी में क्लासीफाई कर सकते हैं, स्केलर या तो वेक्टर। अब जिस क्वांटिटी के अंदर सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है उसे स्केलर क्वांटिटी बोलते हैं, और जिस क्वांटिटी के अंदर मैग्नीट्यूड तो होता ही होता है और साथ में डायरेक्शन भी होता है, मैग्नीट्यूड प्लस डायरेक्शन, तो ऐसी क्वांटिटी को वेक्टर बोलते हैं। अब ये है क्या, मान लो कि कोई एक क्वांटिटी है, जैसे मैं बोलूँगा डिस्टेंस, तो डिस्टेंस का मतलब क्या है, सपोज कोई एक बंदा है पॉइंट ए से निकला, अपने फ्रेंड के घर पर जा रहा है, ओके, और वो समझो घूम घूम के जा रहा है, ओके, इस तरह से वो आया, तो उसने इतना डिस्टेंस कवर किया, ओके, और अगर मुझे डिस्टेंस फाइंड करना है तो यहाँ से पूरा जो इसका जो पाथ है वो मेजर करना होगा, and that will be equivalent to D distance. इसमें कोई डायरेक्शन का ध्यान नहीं रखा। मान लो कि ये यहाँ से समझो कि वो थ्री हंड्रेड मीटर्स दूर है, यहाँ से मेजर किया समझो, तो ये इसका डिस्टेंस हो गया और डिस्टेंस का ये मैग्नीट्यूड हो गया। 300 मीटर को हम क्या बोलेंगे, डिस्टेंस का मैग्नीट्यूड। लेकिन अगर इसी चीज़ को बोलूँगा कि ये जो बंदा है ए से बी पर आया तो उसमें डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ, आपको मालूम है डिस्प्लेसमेंट होता है फिजिक्स के अंदर, डिस्प्लेसमेंट को हम क्या बोलते हैं, एस। तो इसका जो डिस्प्लेसमेंट है वो क्या करोगे, डायरेक्ट यहाँ से यहाँ इस तरह से मेजर करोगे। डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, shortest distance between the initial point and the final position, okay. तो ये जितना होगा वो मेजर करोगे। मान लोगे कि ये 140 मीटर है, ओके, और in a particular direction A से लेके बी इस डायरेक्शन में 140 मीटर है, तो ये जो डिस्प्लेसमेंट है इसके अंदर ये मैग्नीट्यूड तो है बट एक डायरेक्शन भी है, पर्टिकुलर एक डायरेक्शन है, तो ये डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, वेक्टर क्वांटिटी होता है, समझ में आया। और ये जो डिस्टेंस होता है ये क्या होता है, स्केलर क्वांटिटी होता है। ऐसे जो बहुत सारी अलग अलग क्वांटिटी होती है, जैसे मास होता है, वजन, ये स्केलर क्वांटिटी होता है। जो फोर्स होता है फिजिक्स के अंदर वो वेक्टर क्वांटिटी होता है। जिसके अंदर डायरेक्शन होगा और मैग्नीट्यूड होगा तो वो वेक्टर होगा, जिसके अंदर डायरेक्शन नहीं होगा वो स्केलर क्वांटिटी होगा। ये बेसिक कंसेप्ट हो गया स्केलर्स एंड Vectors का। अब किसी भी वेक्टर को रिप्रेजेंट कैसे करना, तो वेक्टर को हमेशा हम इस तरह से स्ट्रेट लाइन से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। सपोज ये पॉइंट ए और ये पॉइंट बी है, और एक दूसरा वेक्टर इस तरह से है, समझो ए और ये बी है इस तरह से, तो Vectors को इस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। एक लाइन होती है और एक एरो होता है। ओके, इसको लिखना कैसे, ये जो ए बी है तो ए बी और ऊपर इस तरह से ए बी बार बोल सकते हैं, ए बी वेक्टर या ए बी बार। इसको ऐसे भी बोलते हैं ए बी और ऊपर इस तरह से एरो होता है, तो ऐसे लिखो या ऐसे लिखो, दोनों चलता है, ठीक है। अब इस वेक्टर को नाम कैसे दोगे, देखो शुरू कहाँ से हो रहा है, ए से शुरू हो रहा है और ये बी की तरफ एरो है, तो आपको ए बी ऐसे देना होगा। समझो ये ए होता और ये बी होता, तो आप कैसे लिखते हैं, यहाँ से बी से ए की तरफ, तो इसका नाम हो जाएगा बी ए बार। ओके, अगर यहाँ ए होता यहाँ बी, तो ए बी बार होता। इस तरह से किसी वेक्टर का नाम रिप्रेजेंट करते हैं। मान लो ये कोई वेक्टर है, इसका नाम ही नहीं है, तो इसको हम ए बार इस तरह से नाम दे सकते हैं। अच्छा, स्मॉल लेटर देना पड़ेगा, ये पोजीशन वेक्टर होता है। पोजीशन वेक्टर क्या होता है वो भी देखो ध्यान से, सारी चीजें मैं बताने वाला हूँ, एकदम ईजी लगेगा आपको। मान लो कि कोई एक वेक्टर है यहाँ से, या कोई एक लाइन सेगमेंट है ए बी, ओके, और ये जो है यहाँ से समझो मैं ए पॉइंट को ओरिजिन से ज्वाइन करता हूँ, तो ये क्या हो गया, ये एक नया वेक्टर हो गया, इसका नाम हो गया ओ ए बार। इसको शॉर्ट में हम स्मॉल ए बोल सकते हैं, स्मॉल ए। स्मॉल ए क्या, position vector of point A. ये जो पॉइंट ए है उसका position vector small A bar, origin से जो डिस्टेंस है। ये जो पॉइंट बी है उसका पोजीशन वेक्टर क्या आएगा, स्मॉल बी बार। एक्चुअल में ये ओ बी बार है, ओ बी बार, बट उसको हम क्या लिखते हैं, बी, स्मॉल बी बार। तो ये पोजीशन वेक्टर होता है किसी का भी। अब ये जो ए बी बार है, ये जो ये ए बी वेक्टर है, इसको रिप्रेजेंट कैसे करना, तो लास्ट में क्या है देखो बी, तो बी का पोजीशन वेक्टर माइनस पहले क्या है ए, ए का पोजीशन वेक्टर। इस तरह से किसी भी वेक्टर को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। मान लो कि आपके पास पी क्यू बार है, तो कैसे दिखाओगे, तो लास्ट में क्यू है तो स्मॉल क्यू यानी क्यू का position vector minus small P, P का पोजीशन वेक्टर। तो इस तरह से सॉल्व किया जाता है किसी वेक्टर को पोजीशन वेक्टर के फॉर्म में लाके। अब अगला जो टॉपिक है मैग्नीट्यूड ऑफ वेक्टर। इस किसी भी वेक्टर का मैग्नीट्यूड कैसे निकालें, जैसे ए बी बार है ए बी बार, उसका मैग्नीट्यूड निकालने के लिए आप क्या करोगे, दोनों तरफ इस तरह से मॉड लगा दो। इसका मीनिंग क्या हो गया, वेक्टर ए बी का मैग्नीट्यूड या तो मॉड। ओके, अब समझो ए बी बार है, जो ये ए बी बार है इसका लेंथ फाइव सेंटीमीटर है, तो ए बी बार का मैग्नीट्यूड ओनली फाइव, यहाँ डायरेक्शन की बात नहीं करेंगे। ओके, तो इस तरह से मैग्नीट्यूड लिखा जाता है। कोई अगर इस तरह से पोजीशन वेक्टर है तो उसका मैग्नीट्यूड मतलब दो लाइन इस तरह से कर दो, जो भी होगा समझो इस तरह से। मैग्नीट्यूड में डायरेक्शन नहीं आएगा, सिर्फ मैग्नीट्यूड में वैल्यू आएगी। तो ये बेसिक्स हो गया कुछ वेक्टर का कि जो वेक्टर होते हैं, पहले तो वेक्टर क्या है, फिर वेक्टर को किस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं। अब आगे देखते हैं टाइप्स ऑफ वेक्टर। बहुत से अलग-अलग टाइप के Vectors होते हैं, उसको ध्यान से देखना है, सब सीखना है। जीरो वेक्टर क्या होता है, देखो वेक्टर है मतलब डायरेक्शन होगा और मैग्नीट्यूड भी होगा, बट जीरो वेक्टर मतलब एक ऐसा वेक्टर जो जहां से शुरू होता है वहीं पर खत्म हो जाता है, इसको हम लोग बोलते हैं जीरो वेक्टर। ओके, इसका जो मैग्नीट्यूड होता है वो जीरो होता है, जिसका magnitude zero, the vector which is having zero magnitude is called as zero vector, but it should be have, it should have some direction, यानी कि the vector which has zero magnitude but some direction is called zero vector. या तो हम ऐसे बोल सकते हैं the vector which start, uh, whose starting and ending point is same, या तो जहां से शुरू होता है वहीं पर खत्म होता है, so that is zero vector. Unit vector क्या होता है, एक वेक्टर होगा जो पर्टिकुलर डायरेक्शन में होगा और इसका जो मैग्नीट्यूड है वन होगा, वन यूनिट, वन सेंटीमीटर, वन मीटर, ऐसे हो सकता है। The vector whose magnitude is unit, okay, is called unit vector. Co initial vector मतलब क्या, मान लो कि यहाँ पर एक वेक्टर है, यहाँ Vectors होता है, हाँ, एक वेक्टर और एक दूसरा वेक्टर है जो दोनों का जो स्टार्टिंग पॉइंट सेम है, सपोज ये ए बार और बी बार, तो इन दोनों को हम बोलेंगे को इनिशियल वेक्टर, एक ही पॉइंट से स्टार्ट होने वाले वेक्टर। अगला है को टर्मिनस वेक्टर। फटाफट देखो ये बेसिक्स है, ओके, ये सब चीजें टर्मिनोलॉजी है, सिर्फ पता होना चाहिए। जो भी न्यूमेरिकल्स में एक्सरसाइज में यूज होने वाली चीजें वो ज़्यादा डिटेल में बताऊंगा, ये आपने फिजिक्स में सीखा हुआ है, समझो रिवाइज हो रहा है, ओके, ध्यान से देखो। को टर्मिनस वेक्टर, सपोज ये एक वेक्टर है और एक दूसरा वेक्टर है, दोनों एक ही पॉइंट पर आके मिलते हैं, दोनों का जो एंड पॉइंट है या टर्मिनल पॉइंट है वो एक ही है, तो इसको हम बोलेंगे को टर्मिनस वेक्टर। फिर इक्वल वेक्टर, इक्वल वेक्टर क्या होते हैं, कोई भी दो वेक्टर इस तरह से दोनों का मैग्नीट्यूड सेम है, सपोज इसका मैग्नीट्यूड फाइव, इसका भी five, both are having same magnitude as well as same direction, दोनों का डायरेक्शन भी सेम है, मैग्नीट्यूड भी सेम है, we will call it equal vector. मान लो कि ये फाइव है और ये, ये थ्री और ये भी थ्री है, तो इक्वल वेक्टर है क्या, आप बोलोगे ये दोनों थ्री है, मैग्नीट्यूड तो सेम है, डायरेक्शन भी सेम होना चाहिए, दोनों का डायरेक्शन नहीं सेम है, so they are not equal vectors but these are equal vectors because both are having same direction as well as same magnitude. Negative of a vector, मान लो कि कोई एक वेक्टर है इस तरह से, ओके, ये ए बार है तो निगेटिव ऑफ अ वेक्टर मतलब क्या है, ये जो वेक्टर है ना इस इतना ही मैग्नीट्यूड होना चाहिए, same magnitude but in opposite direction. इस तरह से ये इस डायरेक्शन में तो ये इस डायरेक्शन में, दो ये ए बार है तो ये माइनस ए बार हो गया, समझ में आ रहा है। इसका मैग्नीट्यूड फाइव है तो इसका भी फाइव होगा, सेंटीमीटर है समझो, बट ये नौ, बट ये समझो कि, अ, ईस्ट डायरेक्शन है तो ये वेस्ट डायरेक्शन में, अपोजिट डायरेक्शन में होना चाहिए। इसको बोलते हैं negative of a vector. Collinear vector, कोई भी एक या एक से ज़्यादा वेक्टर है जो एक ही लाइन पे होते हैं, इनको बोलते हैं collinear vector. Suppose this is A bar, this is B bar, so ये दोनों वेक्टर कोलिनियर वेक्टर है। हो सकता है कोई दो वेक्टर है वो इस तरह से हो जाए पी क्यू, ओके, छोटा बड़ा होगा चलेगा, तो ये भी कोलिनियर है। पैरेलल जैसे होता है ना, पैरेलल, पैरेलल और कोलिनियर को एक ही टर्मिनोलॉजी वेक्टर में देखते हैं। जैसे एक ही लाइन पर है तो कोलिनियर, और समझो कि इस दोनों का डायरेक्शन सेम है तो पैरेलल, इसको कोलिनियर भी हम समझ सकते हैं। ओके, यहाँ पर जरूरी नहीं कि दोनों का लेंथ सेम हो, छोटा बड़ा हो सकता है। अगर दोनों का लेंथ भी सेम हो गया, कोलिनियर भी है, तो उसको हम इक्वल वेक्टर बोलेंगे, क्योंकि दोनों का जो मैग्नीट्यूड भी सेम हो जाता है, डायरेक्शन भी सेम है। कोलिनियर में क्या है, डायरेक्शन सेम है बट मैग्नीट्यूड सेम हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, इसको कोलिनियर बोलते हैं। जितने भी इक्वल वेक्टर होते हैं सब कोलिनियर वेक्टर होते हैं। अब अगला कंसेप्ट देखो फ्री वेक्टर का। फ्री वेक्टर मतलब क्या, सपोज एक वेक्टर है ए बार, ओके, और मेरे पास और भी कई वेक्टर्स है, सपोज बी बार है, और मैं चाहता हूँ ये जो ए बार है इसको जैसे का तैसा यूज करूँ इसके साथ कैलकुलेशन में, और मैं इस वेक्टर को उठा के यहाँ ले जाता हूँ, बट इसका जो डायरेक्शन है चेंज नहीं होना चाहिए, मैग्नीट्यूड चेंज नहीं होना चाहिए, ये जितना बड़ा है उतना ही बड़ा है, जो डायरेक्शन है वही डायरेक्शन। सो ये जो ए बार है इसको मैंने यहाँ पर यूज़ कर लिया इस वेक्टर के साथ, तो इसको हम बोलेंगे free vectors which can be used anywhere but its magnitude and direction should not change. A bar का जो मैग्नीट्यूड डायरेक्शन चेंज नहीं होना चाहिए, इसको आप उठा के कहीं भी यूज करो, it is called free vector. Okay, free vector में हम लोग इस तरह से सब ऑपरेशंस कर सकते हैं। अगला देखो लोकलाइज्ड वेक्टर। लोकलाइज्ड वेक्टर क्या होता है, suppose we have any object like this, और इस ऑब्जेक्ट का एक एक्सिस है और इस एक्सिस के ऊपर कोई एक वेक्टर है, सपोज यहाँ से कोई फोर्स अप्लाई हो रहा है, फोर्स, तो ये जो वेक्टर है ये इस एक्सिस के अलोंग ही अप्लाई हो रहा है। ओके, और अगर फोर्स ज़्यादा हो गया तो ये जो वेक्टर है उसका मैग्नीट्यूड ज़्यादा होगा, मैग्नीट्यूड कम होगा, बट अलोंग एक एक्सिस ही होगा। तो ये कैसा फ्री नहीं है कि इसको कहीं भी उठा के कहीं यूज़ करना, ये एक पर्टिकुलर लोकलाइज्ड होगा मतलब, तो इसको हम लोकलाइज्ड वेक्टर बोलते हैं। एक टर्मिनोलॉजी हमारे इसमें आया इसलिए ये सीखना है। ओके, सम्स वगैरह में ज़्यादा कहीं ये सब यूज़ नहीं होने वाला है। कौन कौन यूज़ होगा वो मैं बताता हूँ। जीरो वेक्टर यूज़ होगा, आपको प्रूफ करने आएगा कि ये जीरो वेक्टर है, प्रूफ करो, उसकी वैल्यू वन आ रही है तो यूनिट वेक्टर दिखाना पड़ेगा। यहाँ पर इक्वल वेक्टर आपको काम आने वाला है, निगेटिव ऑफ अ वेक्टर काम आने वाला है, और कोलिनियर वेक्टर का कंसेप्ट काम आएगा। बहुत सारे क्वेश्चन में दिया होगा कि गिवन vectors और फ्री vectors, तो उसका मतलब यही है कि उसको कहीं भी यूज़ कर सकते हो। तो ये मैंने जो टिक किया वो ज़रा ज़्यादा ध्यान में रखो, बाकी तो समझने के लिए है, हमारे बुक में टर्मिनोलॉजी है इसलिए। बहुत सारी चीज़ें जैसे वेक्टर होता है ना, वेक्टर के ऊपर पूरी एक बुक होती है, जैसे Maths-I की बुक है, Maths-II की बुक है, तो Vectors की एक स्पेशल बुक होती है। अगर आप स्पेशलाइजेशन मैथ्स करोगे तो उसमें आपको आएगा, बट वो सारा बहुत सारा जो कंसेप्ट फिजिक्स मैथ्स का अभी वेक्टर चैप्टर में आ गया। तो मैं आपको जो यूजफुल है वो सारी चीज़ें दिख-, बताते रहूँगा और सब अच्छे से बेसिक्स भी पूरा दूंगा, सम्स भी पूरा दूंगा। आप खाली देखते रहो मैं क्या बता रहा हूँ, सीखते रहो। चलो आगे कंसेप्ट देखते हैं। आगे आप लोग सीखोगे अलजेब्रा ऑफ Vectors की किसी, किन्हीं भी दो Vectors को हम लोग ऐड कर सकते हैं, सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं और उसमें किसी का मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं आओ देखते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे algebra of vector, addition of vectors. कोई भी दो वेक्टर है अगर उसको ऐड करना है तो कैसे कर सकते हैं, उसका दो लॉ होता है। फिजिक्स इलेवेंथ में आपने सीखा था, क्या सीखा था? Triangle law of vector addition, याद आ रहा होगा आपको, triangle law of vector addition. और दूसरा एक सीखा था आपने parallelogram, parallelogram law of vector addition. इस तरह से दो लॉ फिजिक्स में आपने सीखे हैं। ओके, क्या था triangle law of vector addition? Suppose you have any vector like this A bar, और एक दूसरा वेक्टर है सपोज कि इस तरह से है, ये है समझो ये बी बार है, and you want to add both of them, दोनों को आप ऐड करना चाहते हो ए बार और बी बार को, तो कैसे ऐड करोगे? To add A bar and B bar, okay, just A bar जैसा है वैसा फ्री वेक्टर समझो इसको, इसको उठा के यहाँ लाओ, this is A bar, okay, now plus B bar. अब बी बार क्या है, देखो ये बी बार, तो बी बार का जो इनिशियल पॉइंट है वो ए बार, ए बार के टर्मिनल पॉइंट पर लाओ। ये जो बी बार है ना वो यहाँ रख दो इस तरह से, ए बार है, ये ए बार है, सो ये जो ए बार के ऊपर बी बार रखना, ये बी बार इस तरह से लाके ऐसे रख दो, इसका डायरेक्शन चेंज नहीं होना चाहिए और मैग्नीट्यूड ये जितना बड़ा है उतना बड़ा करना, ये बी बार हुआ। सो ए बार के ऊपर बी बार, ये बार जहाँ खत्म होता है वहाँ से बी बार शुरू होता है इस तरह से। अब इन दोनों को प्लस करना है तो आंसर क्या आएगा, आंसर आएगा R. R is what, resultant. कैसे आएगा रिजल्टेंट? ये जो ए बार का इनिशियल पॉइंट है वहां से इसको ज्वाइन करना, सीखा था ना 11th में। So this is what R bar is equal to A bar plus B bar, okay, resultant आ गया। तो ये होता है triangle law of vector addition. इसका स्टेटमेंट भी आपने याद किया था, अभी हमको स्टेटमेंट मैथ्स में नहीं करना है, सिर्फ आपको समझना है कि ये क्या चीज़ है। समझो यही चीज़ पैरेललोग्राम ऑफ वेक्टर एडिशन से करते तो कैसे होता। देखो ये जो ए बार है, ये ए बार जैसा है वैसे ही रखो, यहाँ से देखो ए बार, सपोज ये ए बार, बी बार ऐसे है, तो ये जहाँ से ए शुरू हुआ वहीं से बी करना है इस तरह से। देखो हाँ, थोड़ा छोटा बड़ा दिख सकता है समझने के लिए। इक्वल वेक्टर जो है बी बार ये फ्री वेक्टर है, तो इसको उठा के यहाँ रखा, ए बार यहाँ पर है। अब दोनों को प्लस करना है। पैरेललोग्राम लॉ में क्या करते हैं, दोनों vector same point, common point से निकलता है। ओके, तो अभी आगे देखो इसको, जैसे यहाँ क्या किया था कि ए बार जो है ना जहाँ पर खत्म हो रहा है वहाँ बी बार से स्टार्ट हो रहा था, वो क्या था, ट्रायंगल लॉ। पैरेललोग्राम लॉ में क्या होता है, ए बार जहाँ से शुरू है वहीं से बी बार होता है। अब इन दोनों को प्लस करना है तो प्लस करने पे आर आना चाहिए रिजल्टेंट। कैसे आएगा रिजल्टेंट, तो यहाँ से देखो ये जो बी बार है उसको पैरेलल एक वेक्टर ड्रॉ करना और ये जो ए बार है उसको पैरेलल वेक्टर ड्रॉ करना, तो ये बन जाएगा पैरेललोग्राम। अब पैरेललोग्राम बन गया तो इसका एक डायगोनल बनाओ इस तरह से, इस तरह से ये, तो ये जो डायगोनल है that is resultant vector of A bar plus B bar. समझ में आया? देखो ए बार में बी बार प्लस किया तो A bar plus B bar आया, ए बार में बी बार प्लस किया तो पैरेललोग्राम का जो डायगोनल था वो A bar plus B bar आया। ये सब फिजिक्स का कंसेप्ट है, आपने वेक्टर में सीखा हुआ है। अभी हम लोग को यहाँ पर कुछ काम नहीं आने वाला, बट यहाँ पर दिया है हमको चैप्टर में तो हम सब करेंगे, सब कुछ करेंगे, टेंशन मत लो। ये हो गया ट्रायंगल लॉ, ये हो गया पैरेललोग्राम लॉ। अभी ये एडिशन हो गया। अगर मैं आपको बोलूँ सब्ट्रैक्शन करना है, we have to subtract, subtraction of vectors, तो कैसे करेंगे? जैसे कि यहाँ पर समझो ए बार है, ओके, और ये बी बार है, जैसा कि हमने यहाँ लिया था। इन दोनों को मुझे सब्ट्रैक्ट करना है, तो सब्ट्रैक्ट करने के लिए मैं क्या करूँगा कि ये जो बी बार है उसका निगेटिव वेक्टर यहाँ पर स्पॉट करूँगा। देखो ये बी बार है, बी बार का निगेटिव वेक्टर ले लिया। क्यों? बी बार ऊपर जा रहा है तो माइनस बी बार नीचे आएगा। निगेटिव वेक्टर में मैंने अभी आपको बताया था ना कि निगेटिव वेक्टर क्या होता है, अपोजिट डायरेक्शन के साथ होता है। ओके, तो ये ए बार और ये बी बार। अब क्या होगा, देखो अगर मुझे सब्ट्रैक्ट करना है A bar minus B bar, तो भी मैं इसको क्या करता हूँ, A bar plus minus B bar ऐसे समझता हूँ। मैं ऐसे लेता हूँ कि मैं एडिशन ही कर रहा हूँ। ओके, तो क्या होगा, ए बार में माइनस बी बार को प्लस करोगे तो A A bar minus B bar आने वाला है। चलो कैसे किया जाए, ए बार कहाँ पर है, देखो ये ए बार, ये A bar, okay this is A bar, उसमें प्लस करो minus B bar, minus B bar कौन सा, ये ब्लू वाला। ओके, बी बार क्या था ये, तो नीचे, तो क्या था ट्रायंगल लॉ याद करो, जहाँ पे ये ए बार खत्म हो रहा है उसके नीचे ऐसे ले लिया या उसके एंड पॉइंट से, तो ये माइनस बी बार आया। और क्या करो, यहाँ के इनिशियल पॉइंट से इसको ज्वाइन करो, तो ये आर बार आया, ए बार प्लस ये माइनस बी बार, मतलब एक्चुअल में क्या आया, R bar is equal to A bar minus B bar. तो ये हुआ subtraction of any two vectors. तो अभी आपने यहाँ क्या देखा, अलजेब्रा ऑफ वेक्टर में एडिशन और सब्ट्रैक्शन देखा। साथ में मैं आपको मल्टीप्लिकेशन बताने की कोशिश करता हूँ। मल्टीप्लिकेशन क्या होता है, multiplication by any scalar, multiplication by scalar, किसी भी वेक्टर को किसी नंबर से आप मल्टीप्लाई कर सकते हो। सपोज ए बार है, ए बार क्या है, समझो यहाँ से एक वेक्टर है इस तरह से, ये ए बार है, और मैं इसमें समझो कि टू से मल्टीप्लाई करता हूँ टू ए बार, एक नया वेक्टर बनाता हूँ B bar, and that is equal to two times A bar. तो ये देखो ये क्या हो गया, स्केलर मल्टीपल एक दूसरे के, ए बार और बी बार रिलेटेड है, दोनों इक्वल है, बट ए बार का डबल है बी बार, इसका मतलब ये दोनों वेक्टर कोलिनियर है एक ही लाइन में। तो जैसे ये ए बार था वैसे बी बार है, ए बार को कोलिनियर है, पैरेलल बोल सकते हो।
लेकिन जो बी बार है उसका मैग्नीट्यूड क्या है, ए बार के मैग्नीट्यूड का डबल है। अगर ये फाइव है तो ये टेन होगा, अगर ये थ्री है तो ये सिक्स होगा। तो इसको क्या करना है, इसका डबल ड्रॉ करना है। ये जो भी था समझो, समझो ये इतना था तो इसका डबल मैंने ड्रॉ किया। So this is what B bar, that is equal to two times A bar. तो ये क्या हुआ, मैंने एक स्केलर नंबर, स्केलर मतलब एक नंबर का मल्टीप्लाई किया। अब किसी भी दो Vectors को हम मल्टीप्लाई कर सकते हैं। अलजेब्रा ऑफ Vectors में क्या, मल्टीप्लिकेशन ऑफ वेक्टर मतलब क्या, समझो एक वेक्टर ए है और एक वेक्टर बी है इस तरह से, तो इनका हम मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो दो तरीका होता है, A bar cross B bar और A bar dot B bar. इसको बोलते हैं स्केलर प्रोडक्ट, इसको बोलते हैं वेक्टर प्रोडक्ट, इसको डॉट प्रोडक्ट भी बोलते हैं, इसको क्रॉस प्रोडक्ट भी बोलते हैं। इलेवेंथ के फिजिक्स में आपने जरूर सीखा होगा, नहीं भी सीखा होगा तो मैं आगे चल के बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर अलजेब्रा ऑफ Vectors हो गया, एडिशन सब्ट्रैक्शन हो गया, दो Vectors का मल्टीप्लिकेशन कैसे होगा ये आगे बड़ा कंसेप्ट है, वो सब बताऊंगा। स्केलर मल्टीप्लिकेशन मैंने बता दिया। आओ कुछ एग्जांपल्स के जरिए मैं Vectors की और कहानी बताता हूँ। Two dimensional and three dimensional जो कार्टेशियन सिस्टम होता है उसकी बात करते हैं। टू डी ये क्या होता है, एकदम ध्यान से देखो, मार्कर चेंज कर लेते हैं। टू डी मान लो कि इस तरह से X axis and Y axis है, only X axis and Y axis. So इसके अंदर जो भी हम स्टडी करेंगे that will be two dimensional. Okay, अब मैं थ्री डायमेंशनल भी आपको साथ साथ में बताता हूँ। थ्री डायमेंशनल कि यहाँ पर समझो कि दो परपेंडिकुलर कार्टेशियन सिस्टम के एक्सिस है, समझो ये एक्स है, इसको वाई या तो जेड ले सकते हैं, और इन दोनों को म्यूचुअली परपेंडिकुलर एक तीसरा है Z. So three axis are mutually perpendicular, ये इसको परपेंडिकुलर है, ये इसको परपेंडिकुलर है, ये इसको परपेंडिकुलर है। ओके, तो एक, एक जो एक्सिस है बाकी दोनों को परपेंडिकुलर है इस तरह से। तो ये थ्री डी होता है, थ्री डायमेंशनल कार्टेशियन सिस्टम, ये टू डायमेंशनल होता है। अब यहाँ पर समझो क्या होता है कि ये ओरिजिन है, ये भी ओरिजिन है। एकदम ध्यान से देखना, बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है वेक्टर का। बुक में आपके बहुत सारा इधर उधर दिया है, मैं अपने हिसाब से वेक्टर को सिंप्लीफाइड करके दे रहा हूँ। सारी चीज़ें जो आपको समझना जरूरी है और जिसको सीखने के बाद वेक्टर आपको बहुत ईजी लगेगा। ओके, तो यहाँ पर देखो ये एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस जहाँ मिलते हैं ओरिजिन होता है, आपको पता ही है। यहाँ से जो एक्स एक्सिस होता है उसके ऊपर हम लोग एक, इसका एक यूनिट वेक्टर मानते हैं। ओके, जो होता है आई कैप। हमेशा एक्स एक्सिस के ऊपर जो एक यूनिट वेक्टर होता है आई कैप। अब यूनिट वेक्टर क्या होता है, मैंने आपको सिखाया कि एक ऐसा वेक्टर जिसके अंदर डायरेक्शन तो होता है और मैग्नीट्यूड यूनिट होता है, वन होता है। तो एक्स एक्सिस के ऊपर जो यूनिट वेक्टर होता है उसको हमेशा Vectors में आई कैप लेना। जब भी आप वेक्टर की स्टडी करोगे ट्वेल्थ के बाद इंजीनियरिंग में भी, तो आई कैप का मतलब एक ऐसा यूनिट वेक्टर जो एक्स एक्सिस पे होता है। उसी तरह से जो वाई एक्सिस है उसके ऊपर एक यूनिट वेक्टर होता है जे कैप, और ये हमेशा वाई एक्सिस पर ही जे होता है। दूसरा नाम ले सकते हो पी क्यू आर, नहीं, फिक्स नाम है। एक्स एक्सिस पर आने वाला unit vector I cap, Y axis पर आने वाला जे कैप। ये टू डायमेंशन होता है। अगर थ्री डायमेंशन है तो भी एक्स एक्सिस के ऊपर जो यूनिट वेक्टर है वो आई कैप होता है, वाई एक्सिस के ऊपर जो यूनिट वेक्टर है वो जे कैप होता है, और जेड एक्सिस के ऊपर जो यूनिट वेक्टर है वो के कैप होता है।
ठीक है। जेड के ऊपर क्या होता है, नया आया के, ये याद रखना। यहाँ पर टू डायमेंशनल में सिर्फ आई और जे था। इसका यूज क्या होगा, देखो अब कोई भी अगर एक पॉइंट है ए, तो इस पॉइंट को अगर हम यहाँ से ओरिजिन से मिलाते हैं तो एक वेक्टर हम बता सकते हैं कि this is a vector. Okay, इस तरह से देखो, एक मिनट है, इसको मिटा देता हूँ। सपोज हम लोगों ने क्या किया, यहाँ से ओ से लेके एक पॉइंट है ए, ओके, और ये जो पॉइंट है ये समझो टू कॉमा थ्री है, तो ये जो ओ ए है ये एक वेक्टर है starting from origin to the point A. ये जो वेक्टर है उसके ऊपर इस तरह से दे सकते हो। देखो किसी भी वेक्टर के ऊपर आप इस तरह से एरो दिखा सकते हो या ऐसे भी कर सकते हो, ओके, दोनों भी चलता है। ये जो ओ ए है इसको हम जो भी ओरिजिन से पॉइंट को लेते हैं तो position vector small A bar ले सकते हैं। O A bar can be denoted as small A bar in terms of position vector. ये जो ओ ए है, ओ ए बार, इसको मैंने क्या बताया, आप स्मॉल ए बार इस तरह से डिनोट कर सकते हो। और इसको कैसे लिखेंगे, देखो ये जो होता है पहले एक्स की वैल्यू होती है फिर वाई कोऑर्डिनेट की वैल्यू होती है। ओके, ये पहला जो एक्स होता है, दूसरा क्या होता है वाई। अब एक्स एक्सिस के ऊपर क्या यूनिट वेक्टर है, आई, और वाई के ऊपर क्या है, जे। तो ये जो टू और थ्री है वो लिखो टू थ्री बीच में प्लस। अब देखो एक्स एक्सिस के ऊपर यूनिट वेक्टर क्या होता है, आई, एक्स कोऑर्डिनेट क्या है टू, टू के साथ आई हमेशा इस तरह से देना, आई कैप प्लस थ्री, थ्री क्या है वाई कोऑर्डिनेट, और वाई एक्सिस के ऊपर जे है तो थ्री जे, जे कैप। तो किसी भी वेक्टर को इस तरह से आई और जे के फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हो। ये वेक्टर का रिप्रेजेंटेशन होता है, ओके, टू डायमेंशन में। मान लो कि यहाँ पर कोई एक पॉइंट है ए पॉइंट, और ये है वन कॉमा थ्री कॉमा टू, इस तरह से है। अब आप बोलोगे अरे हम लोग तो बचपन से सीख रहे हैं सिर्फ इस तरह से दो ही होता है, तो ये टू डायमेंशन आपने हमेशा सीखा है। अब आपको थ्री डायमेंशन सीखना है, एक्स वाई एंड जेड। कभी कभी ये वाई यहाँ लिखा होता है, जेड यहाँ, तो ये मत सोचना अरे गलत बता दिया, अरे गलत नहीं, ये थ्री डायमेंशन है ना। यहाँ पर ये एक्स है तो यहाँ जेड या वाई ले सकते हैं, यहाँ जेड वाई ले सकते हैं, या वाई यहाँ ले सकते हैं, यहाँ एक्स चलेगा थ्री डायमेंशन में। ओके, सो ए, ए एक पॉइंट दिया हुआ है और सपोज ये ओ है, सो ओरिजिन से इस पॉइंट ए को समझो ज्वाइन किया, ओरिजिन से इस पॉइंट ए को ज्वाइन किया तो ये क्या आ जाएगा ओ ए बार। इसको पोजीशन वेक्टर स्मॉल ए ले सकते हैं, ओ ए, ओ ए है तो ये जो कैपिटल ए को स्मॉल ए करने का, तो पोजीशन वेक्टर आया। कैसे लोगे ये, ये जो वन थ्री टू है, वन जो एक्स है तो एक्स के साथ क्या आता है, एक्स के साथ आई कैप, तो ये वन इंटू आई कैप, तो वन नहीं लिखा तो चलेगा I cap plus three, three क्या है बीच वाला वाई, देखो X comma Y comma Z होता है, याद रखो इस तरह से। तो थ्री क्या है वाई कोऑर्डिनेट, वाई के ऊपर क्या आता है जे, तो three into J cap plus Z क्या है टू, जेड एक्सिस पे आता है के, तो टू के कैप। तो इस तरह से किसी भी वेक्टर को आप आई जे के के फॉर्मेट में लिख सकते हो। अगर थ्री डायमेंशन है तो ऐसे, टू डायमेंशन है तो ऐसे। आओ कुछ और कंसेप्ट बताता हूँ आपको। मान लो कि यहाँ पर ये ए है, ओके, और यहाँ से दूसरा वेक्टर है ए बी, चलो इसको हटा दिया जाए, ओके, ये ए बी है, ओके, तो ये जो वेक्टर है ये क्या हो गया, ए बी बार हो गया, ये क्या हो गया, ए बी बार। अब ये जो बी है इस इसको अगर ओरिजिन से ज्वाइन करते तो ये क्या था, O into A, O A bar, और ये क्या था, O into B, O B bar. ये जो ओ ए बार होता है, ओ से ए बार होता है, उसको हम लोग स्मॉल ए बार ले सकते हैं, पोजीशन वेक्टर। ये जो ओ बी बार होता है, जो भी ओरिजिन से स्टार्ट होगा ना ओ के साथ, तो ओ हटा दो, ये जो कैपिटल है उसका स्मॉल कर दो, ओ बी बार को स्मॉल बी बार कर सकते हैं। अब ये जो ए बी बार है ना, A B bar, A B bar can be represented as, ध्यान देना, ये जो ए बी बार है, ए बी बार, इसको कैसे लिख सकते हैं, तो ये जो दूसरा है ए के बाद बी लास्ट वाला, उसका small letter B bar minus पहला वाला क्या है, ए ए बार। इस तरह से आप रिप्रेजेंट कर सकते हो किसी भी वेक्टर को, ओके। अच्छा, इसी के तर्ज पर देखो पी क्यू बार है, अगर कोई वेक्टर है पी क्यू बार, क्या करोगे, जो दूसरा क्यू है वो लेना स्मॉल लेटर माइनस पहला क्या है पी, उसका स्मॉल लेटर और माइनस करना। तो किसी भी वेक्टर को इस तरह से सॉल्व कर सकते हैं। अब आप बोलोगे इससे सॉल्व कैसे होगा, तो चलो बताता हूँ सॉल्व कैसे होगा। अब देखो यहाँ पर ए एक पॉइंट था टू कॉमा थ्री और बी एक पॉइंट है वन कॉमा फोर, ठीक है, एकदम ध्यान से देखना। यहाँ पर ये जो ए है, ए का position vector small A bar, A का पोजीशन वेक्टर स्मॉल ए बार कैसे आएगा, स्मॉल ए बार मैंने सिखाया आपको, ये टू थ्री है तो टू थ्री और पहला आई दूसरा J, two I plus three J, ये ए बार हो गया। अब ये जो बी है उसका position vector B bar, small B bar कैसे आएगा, वन कॉमा फोर है, वन फोर, तो पहले वाले के साथ आई दूसरे वाले के साथ जे, इस तरह से आ गया। अब मुझे ए बी बार निकालना है, क्या फाइंड करना है, ए बी बार। और मैंने आपको क्या सिखाया कि जो दूसरा बी होता है उसका स्मॉल लेटर ले लो, माइनस पहला ए होता है उसका स्मॉल लेटर ले लो, ठीक है, दूसरे वाले में से पहले वाले को माइनस करना, बट स्मॉल लेटर। ये A B bar main vector है, ये इसके पोजीशन वेक्टर के फॉर्म में करें। अब बी बार क्या है आपका आया, देखो यहाँ से वन, वन आई को सिर्फ आई लिखा तो भी चलता है, I plus four J minus A bar, A bar क्या है देखो two I plus three J, okay. अब क्या करोगे देखो I plus four J minus है, ब्रैकेट ओपन करो, अंदर सबका sign change, two I minus three J. अब देखो I I minus two I क्या हो जाएगा, ध्यान से देखना, one I minus two I तो माइनस वन आई, वन नहीं लिखा तो चलेगा, four J minus three J तो plus four J minus three J plus one J, तो ये ए बी बार आया। तो ये एक तरीका होता है, ध्यान से देखो किसी भी वेक्टर को फाइंड करने का। कोई वेक्टर बोला गया कि ये जो ए बी बार है ये फाइंड करो, इसके लिए आप ए और बी दोनों का पोजीशन वेक्टर निकालो। ये जो ए पॉइंट है इसमें आई जे लगा दो तो ए बार आ जाएगा, स्मॉल ए बार। ये जो बी पॉइंट है वन फोर, इसमें स्मॉल बी बार लाने के लिए आई जे लगा दो, इन दोनों को माइनस करोगे तो ए बी बार आ जाएगा। अगर आपको बोला जाए कि आप बी ए बार निकालो, Find out B A bar, यहाँ ए बी बार था, बी ए बार निकालो, कुछ नहीं, बाद में क्या है ए, उसका पोजीशन वेक्टर पहले माइनस पहले क्या है बी, उसका पोजीशन वेक्टर बाद में, सब ट्रैक करो। चलो ए बार क्या है फटाफट देख लो, A bar two I plus three J, two I plus three J minus B bar क्या है देखो, अभी बी बार क्या है देखो यहाँ से one I plus four J, one I plus four J, one नहीं लिख रहा हूँ, चलता है ऐसे। अब देखो two I minus one I तो one I, three J minus four J तो माइनस जे, तो ये बी ए बार आ गया। देखिए अब आप बोलोगे ये ए बी बार और बी ए बार अलग क्यों आया, अलग ही आएगा ना, दोनों निगेटिव वेक्टर है। ए बी देखो ये ए बी की बात करेंगे, ए से लेके बी ऐसे ए बी बार ये आया, और B A bar, B A bar मतलब ये बी से लेके ए, ये तो दोनों अपोजिट डायरेक्शन में निगेटिव वेक्टर है। प्रूफ करो निगेटिव वेक्टर है। देखो B A bar is equal to <clears throat> इसका माइनस कॉमन लेते हैं, माइनस कॉमन लिया तो ये क्या हो जाएगा माइनस आई और माइनस कॉमन आया तो plus J. Okay, so B A bar is equal to minus bar, minus I plus J क्या है देखो, minus I plus J A B bar, समझ में आया? देखो B A bar is equal to minus A B bar, इससे क्या प्रूफ हुआ, ये निगेटिव वेक्टर है। समझ में आ गया ना, बहुत ईजी कंसेप्ट है, ऐसे ही करने वाले हैं। अच्छा ये जैसे मैंने टू डायमेंशन में किया ना, ऐसे थ्री डायमेंशन में भी होता है, क्या जानना चाहते हो? ठीक है चलो इसमें भी एक एग्जाम्पल लेता हूँ। ओके <clears throat> यहाँ से इसको मिटाता हूँ मैं। ओके बी, ओके ये वन थ्री टू था, टू फोर और समझो फाइव, इस तरह से ये बी है। अब इसका पोजीशन वेक्टर के लिए इसको ज्वाइन करो तो ये क्या आ गया देखो, ये ए और ये बी, तो ओ से लेके ए तक है ये स्मॉल ए बार, ओ से लेके बी तक ये स्मॉल बी बार। ओके अब आपको अगर मैं बोलूँ इसका फाइंड करो पोजीशन वेक्टर, तो ए बार कैसे निकालोगे, one I plus three J plus two K. Okay जैसे मंत्र होता है ना वैसे याद रखो, I J K, I J K, I J K, I J K, X Y Z. X वाला में आई आएगा, वाई वाले में जे आएगा, जेड वाले में के आएगा, बस दिमाग में फिट कर लो, I J K X Y Z. Okay so A bar क्या आया, one I plus three J plus two K. B क्या आएगा, small B bar, two I plus four J plus five K. और अब आपको बोल दिया कि ए बी, ये जो ए बी है वो वेक्टर फाइंड करो, ए बी वेक्टर फाइंड करो, तो क्या करोगे, याद आ रहा है बेसिक्स, ए बी वेक्टर, तो ये जो बी है उस small minus A small, minus किया, लास्ट में जो बी है वो पहले लिखा, फिर पहले ए है वो बाद में लिखा, बी बार। बी क्या है देखो, two I plus four J plus five K. Okay ये रहा देखो बी माइनस ए बार क्या है देखो ये, अभी ये देखो ये सब मैं खुद से बता रहा हूँ, टेक्स्ट बुक में अभी कुछ नहीं दिया है। ओके ये टेक्स्ट बुक में कुछ नहीं दिया, मैं खुद से बता रहा हूँ। टू, अभी इसको सिंप्लीफाई करो, खुद से क्यों बता रहे हो, टेक्स्ट बुक का बता रहे, बताएंगे ना भाई, रुको पहले सीखो तो सही सारा कंसेप्ट, एक्सरसाइज चालू करूंगा इस लेक्चर के बाद। ये माइनस अंदर गया, minus I minus three J minus two K, सबका साइन चेंज करना। So two I minus one I I, four J minus three J तो plus J, five K minus two K तो प्लस थ्री के। तो ये क्या आ गया, ये आ गया ए बी बार। <clears throat> तो अगर आई जे के है तो भी टेंशन नहीं, <clears throat> इस तरह से ए बी बार निकाल सकते हो। थ्री डायमेंशन में टू डायमेंशन है तो इस तरह से करते हो, सिर्फ आई जे है तो कंसेप्ट वही है, यहाँ पर एक के अलग से ऐड हो जाता है। अब बहुत सारी प्रॉपर्टी आपने डॉट प्रोडक्ट और क्रॉस प्रोडक्ट की सीखी होगी, वो यहाँ पर सब हम लोग अप्लाई करेंगे धीरे धीरे। आओ चलो कुछ और बातें सीखते हैं कि अगर कोई दो वेक्टर कोलिनियर है, पैरेलल है, कोप्लेनर है, तो वो सारी चीज़ें क्या होती है। चलो यहाँ से इसको पहले कॉपी कर लो, बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है। और कुछ प्रॉपर्टी देखते हैं Vectors के। ऑलरेडी आप तो इलेवेंथ में सीखे हो, एक्सपर्ट तो नहीं भी, अगर एक्सपर्ट थे कोई बात नहीं यार, अभी बन जाओगे। प्रॉपर्टीज ऑफ Vectors, देखो बहुत सारी प्रॉपर्टीज होती है Vectors की, जो यूजफुल है वो बता रहा हूँ, वैसे देखा जाए तो बहुत सारी होती है, बट हमको जितना जरूरत है उतना आना चाहिए। पहला जो प्रॉपर्टी है वो कम्यूटेटिव लॉ है कि ए बार में बी बार को प्लस करो या बी बार में ए बार को प्लस करो, आंसर उतना ही आएगा। इसको बोलते हैं commutative law. A plus B is equal to B plus A. जैसे थ्री प्लस फोर सेवन होता है और फोर प्लस थ्री किया तो भी सेवन, उसी तरह से ये कम्यूटेटिव लॉ होता है, ठीक है। अब दूसरा associative law, A plus B plus C है तो आप ए प्लस बी करके सी में प्लस करो, या ए बार के ये बी को पहले सी में प्लस कर लो तो भी चलेगा, बी को सी, बी और सी को प्लस करो, B bar plus C bar then A में प्लस करो तो भी चलेगा। इसको बोलते हैं एसोसिएटिव लॉ। अब ए बार प्लस जीरो है, कोई भी समझो ये जीरो वेक्टर है, A bar plus zero vector, zero vector को किसी में ऐड करोगे तो वही आ जाएगा ए बार। ओके, अगला जो M plus N A bar है इंटू ए बार, तो यहाँ एम और एन के ऊपर बार है क्या, देखो नहीं है, तो ये दोनों स्केलर है, एम और एन क्या है स्केलर, और ये क्या है वेक्टर है। तो ये जो ए बार है इन दोनों के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, ए बार ब्रैकेट में गया, M into A bar, M into A bar plus ये जो ए बार है एन के साथ भी मल्टीप्लाई हो जाएगा, N into A bar. M और एन नंबर है टू थ्री फोर फाइव, इस तरह से कोई एक नंबर है। ओके, अब यहाँ पर देखो फिफ्थ वाले में एम एक स्केलर है मतलब नंबर है, और अंदर दो वेक्टर है ब्रैकेट में, A bar plus B bar, तो ये जो स्केलर है दोनों से मल्टीप्लाई होगा, M into A bar plus M into B bar, इस तरह से दोनों से मल्टीप्लाई हो गया। ओके, अब यहाँ पर देखो M into bracket N into A bar, A bar के साथ एन का मल्टीप्लाई है और बाहर एम है, तो यहाँ पर हम एम एन ए बार कर सकते हैं, एम और एन जो स्केलर है उनका आपस में मल्टीप्लाई कर सकते हैं, या तो इसको आप ऐसे भी कर सकते हो, एन बाहर रख के एम इंटू ए बार कर सकते हो तो भी चलेगा। ओके, तो ये सारी जो बेसिक प्रॉपर्टीज है वेक्टर की। इसके पहले ट्रायंगल लॉ का जो प्रॉपर्टी था, पैरेललोग्राम लॉ था, वो सब आपने देख ही लिया है। अब आगे चलो और कुछ कोलिनियर को लेके और कोप्लेनर को लेके कुछ कंसेप्ट होते हैं वो हम लोग देखेंगे। ओके, इसको हम लोग थियरम्स में काउंट करते हैं, थियरम्स में तो थ्री बेसिक थिंग्स हैं। अभी देखो ये जो मैं बता रहा हूँ ना बहुत अच्छे से आपको समझा के शॉर्ट में बता रहा हूँ, बुक में आप देखोगे तो बहुत कंफ्यूजिंग है, बहुत लंबा चौड़ा सब कुछ दिया हुआ है। सीधी बात, नो बकवास, ध्यान से देखो, A bar and B bar are collinear. अगर कोई दो वेक्टर कोलिनियर है, कोलिनियर मतलब क्या समझा था मैंने आपको कि दोनों एक ही लाइन में है, इस तरह से समझो ए बार है और इसी के ऊपर बी बार है, या तो फिर इस तरह से आप समझ सकते हो A bar and B bar है, यानी पैरेलल भी हो सकता है और एक ही लाइन में भी हो सकता है, इसको कोलिनियर बोलते हैं। <clears throat> तो ऐसे में क्या होता है कि जो ये ए बार और बी बार है ना, ये दोनों एक दूसरे के आपस में स्केलर मल्टीपल होते हैं। जैसे कि इस तरह से होगा कि ये जो बी बार है वो ए बार का मल्टीपल होगा, एम इंटू ए, इस तरह से, या जो ए बार है वो बी बार का इस तरह से स्केलर मल्टीपल होगा। ओके ओके, जैसे कि ये हो सकता है B bar is equal to two times A bar, A bar is equal to three times B bar, M और एन मतलब नंबर है। ओके, इसका मतलब क्या, बी बार और ए बार सिर्फ स्केलर नंबर की वजह से अलग है, दोनों का जो डायरेक्शन सेम है तभी तो वो इक्वल है। इक्वल क्यों आ रहा है? कोई दो वेक्टर देखो, इक्वल के इस तरफ अगर वेक्टर है तो यहाँ भी वेक्टर होना चाहिए, यहाँ वेक्टर यहाँ स्केलर नहीं चलेगा। <clears throat> यहाँ पर मैंने टू दिया number, so B bar is equal to two into A bar, मतलब ए बार का मैग्नीट्यूड का डबल करेंगे तो बी बार आएगा, बट डायरेक्शन तो सेम ही रहेगा, मैग्नीट्यूड चेंज होगा। ओके, यहाँ भी ए बार जो है वो क्या है, बी बार का थ्री टाइम्स है, यानी कि अगर बी बार जो है फोर सेंटीमीटर है इसका मैग्नीट्यूड, तो उसका थ्री टाइम करो, फोर इंटू थ्री कितना हो गया, ट्वेल्व सेंटीमीटर। तो ए बार का मैग्नीट्यूड क्या हो गया, ट्वेल्व। लेकिन ये बी बार और ए बार इक्वल दिख रहा है, दो Vectors इक्वल कब हो गए, दोनों का डायरेक्शन सेम होगा, डायरेक्शन सेम होगा बट मैग्नीट्यूड यहाँ पर देखो अलग है, ये थ्री टाइम्स बी बार का करके तो आएगा। तो इन जनरल क्या हम लोग एक बना सकते हैं, यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा कि कोई भी दो वेक्टर कोलिनियर है, so M A bar plus N B bar should be equal to zero. दोनों का वैल्यू, दोनों को प्लस किया, M into A bar plus N B bar is equal to zero, ये होता है। इसको सॉल्व करेंगे तो अब आगे देखो, A bar and B bar are non collinear, R bar is coplanar to A bar and B bar. ये क्या चीज़ है, एकदम ध्यान से देखा देखना, A bar and B bar are non collinear. तो एक प्लेन है, समझो एक प्लेन है। अब प्लेन क्या होता है आपको समझ में आ रहा होगा, जो हवा में उड़ता है उसकी बात नहीं कर रहा हूँ बच्चों। चलो अभी मेरे पास दो प्लेन है, ऐसा मैं समझा रहा हूँ कि ये एक प्लेन है, ये जो बुक है। अब ये प्लेन कहाँ से कहाँ तक है, हवा में जो है हम स्पेस में अज्यूम करते हैं, एक्चुअल में प्लेन दिखेगा नहीं, आपको अज्यूम करना है। जैसे कि ये हॉरिजॉन्टल प्लेन है, ठीक है, ये इस तरह से प्लेन है। अब एक दूसरा प्लेन है समझो ये इस तरह से, तो ये वर्टिकल प्लेन है, ये ऐसे जा रहा है, ठीक है, इस तरह से वर्टिकल। तो क्रॉस प्लेन भी हो सकता है, सपोज ये क्रॉस प्लेन, तो अब ये प्लेन ऐसे जा रहा है, ओके, तो ये प्लेन हवा में हम क्रॉस सेक्शन अज्यूम करते हैं। अभी मान लो मैं एक हॉरिजॉन्टल प्लेन ऐसे समझता हूँ, इस प्लेन के ऊपर मैं एक वेक्टर लेता हूँ, यहाँ पर आपको ब्लैक कलर का एक वेक्टर दिख रहा है, और समझो कि एक दूसरा वेक्टर लेता हूँ जो इसी प्लेन के अंदर है, ओके, और यहाँ पर मैं तीसरा भी वेक्टर लेता हूँ इस तरह से। ये दो वेक्टर मैंने ऑलरेडी लिया है, दोनों एक ही प्लेन में है और दोनों क्या है, नॉन कोलिनियर है। नॉन कोलिनियर मतलब पैरेलल नहीं है। देखो ये इस तरह से जा रहा है और ये इस तरह से ब्लू वाला, दोनों एक ही डायरेक्शन में नहीं है। अब मैं तीसरा वेक्टर लेता हूँ, समझो ये रेड वाला, और वो इसी प्लेन में लेता हूँ और उसका डायरेक्शन कुछ भी हो सकता है।
ओके, तीनों का डायरेक्शन कुछ भी है लेकिन तीनों एक प्लेन में है। अगर समझो कि ये जो तीसरा वेक्टर है मैं ऐसे लेता तो ये इस प्लेन के बाहर है। अब ये प्लेन मतलब ऐसे, ये यहाँ से हॉरिजॉन्टल, ये पूरा एक प्लेन है। अगर ये मैं इस वेक्टर को यहाँ पर लूँगा इसके हॉरिजॉन्टल, तो इसका मतलब ये सेम प्लेन में, ये जो बुक का प्लेन है इसी प्लेन में ये मार्क करा रहा है, दिख रहा है आपको, ये इसी प्लेन में आ रहा है। बट अगर यहाँ लेता हूँ, यहाँ लेता हूँ यहाँ, तो अब देखो ये प्लेन अलग हो गया। ये जो बुक का प्लेन था वो कहाँ से कहाँ तक था, यहाँ तक, तो ये अलग प्लेन में है। तो हमने क्या कंसिडर किया कि ये तीनों जो वेक्टर है, आपको दिख रहा है रेड ब्लू एंड ब्लैक, ये तीनों वेक्टर एक ही प्लेन में अगर आ गया और कोई भी कोलिनियर नहीं है, तो यहाँ पर एक रिलेशन होता है। क्या रिलेशन होता है बताना चाहूँगा। रिलेशन आएगा, ये जो आर बार है, सपोज यहाँ पर ए और बी दो वेक्टर थे, A bar and B bar, और इसी के अंदर तीसरा वेक्टर आर बार आ गया, ठीक है। तो ये जो आर बार आता है, ये ए बार बी बार, इनको स्केलर मल्टीपल का लीनियर कॉम्बिनेशन होता है। मतलब यहाँ पर समझो मैं एक लेता हूँ टी वन और T two, T one T two क्या है, नंबर है कुछ तो, स्केलर मल्टीपल। तो इस तरह से अगर कोई प्लेन है उसके अंदर दो नॉन कोलिनियर वेक्टर है ए बार और बी बार, और तीसरा एक वेक्टर आ जाता है आर बार जो इसी प्लेन में है, ये जो प्लेन है उसी के अंदर है, तो जो तीसरे वेक्टर को रिप्रेजेंट करने के लिए फॉर्मूला यूज करना है R bar is equal to T one A bar plus T two B bar. A bar और बी बार ये दूसरे दो वेक्टर है जो नॉन कोलिनियर है, नॉन कोलिनियर दो वेक्टर, और टी वन टी टू कुछ नंबर है, two three four five six ऐसे कुछ नंबर है। ओके, अब इसके बाद अगला कंसेप्ट आप लोग देखेंगे, कोशिश कर रहा हूँ आपको अच्छे से समझाने की, आप लोग ध्यान से देखो। यहाँ पर A bar B bar C bar अगर को प्लेनर है, को प्लेनर का मतलब क्या कि जैसे ये एक प्लेन है ना, इसी एक प्लेन में तीनों वेक्टर है, कौन से हैं देखो, A bar B bar C bar, तो A bar B bar C bar समझो एक ही प्लेन के अंदर है। तो ऐसे टाइम पे अगर कोई थ्री Vectors एक ही प्लेन के अंदर होते हैं तो उसके लिए कंसेप्ट आता है, ये जो पहले आप क्या करो A bar B bar C bar लिख दो, A bar B bar C bar, पहले एक्स के साथ, ए बार के साथ एक्स, बी बार के साथ वाई, सी बार के साथ जेड दे दो और तीनों को प्लस करो इस तरह से और इक्वल टू जीरो। तो ये जो है कंडीशन आती है। क्या कंडीशन है कि if A bar B bar C bar are coplanar, एक ही प्लेन में, तो x into A bar plus y into B bar plus z into C bar equal to zero आना चाहिए। तो ये लीनियर कॉम्बिनेशन होता है कोप्लेनर का। यहाँ पर कुछ बेसिक कंसेप्ट है जो बहुत जरूरी होते हैं Vectors के अंदर। ये बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है कि अगर कोई दो वेक्टर कोलिनियर होगा तो वो लीनियर कॉम्बिनेशन में आना चाहिए। तीन वेक्टर कोप्लेनर है तो जो एक वेक्टर है वो दूसरे दो Vectors के लीनियर कॉम्बिनेशन में रिप्रेजेंट कर सकते हो, या तीनों वेक्टर कोप्लेनर है तो आप उसको A bar B bar C bar तीनों में कुछ एक्स वाई जेड का अगर ये जो था इसका X axis Y axis Z axis जो होता है वेरिएबल, उसका मल्टीप्लाई करोगे तो जीरो आना चाहिए, ठीक है। तो ये पूरा कॉपी कर लो, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, मैं फिल्टर करके आपको दे रहा हूँ। आगे के कुछ कंसेप्ट देखते हैं। अब आगे कुछ कंसेप्ट देखते हैं, डिस्टेंस फाइंड करना है, distance of any point P from origin. ये क्या चीज़ है पहले समझ लो। यहाँ पर इस तरह से एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस है और थ्री डायमेंशन का जो है जेड एक्सिस है। ओके, यहाँ पर आई कैप जे कैप और के कैप हमेशा की तरह होता है। और ये जो पॉइंट है, समझो पी पॉइंट है कहीं पर, point P x comma y comma z है, एक पॉइंट पी है और ओरिजिन ये रहा O zero comma zero comma zero. अब इसको ध्यान में रखकर मैं आगे बता रहा हूँ। अगर समझो मुझे डिस्टेंस फाइंड करना है, जो पॉइंट पी है इसका ओरिजिन से, जो पॉइंट पी है इसका इस ओरिजिन से डिस्टेंस फाइंड करना है, so I can write distance of O dash P, या तो मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ लेंथ ओ पी, कोई भी तरीके से लिखो। तो distance between any two point आपने याद किया था, क्या होता है, याद आ रहा है? डिस्टेंस, डिस्टेंस फॉर्मूला क्या था वो, एक्स माइनस, देखो ऐसे लिख सकते हैं, x minus zero, x one minus x two होता है ना, x minus zero the whole square, फिर y minus zero the whole square. अब यहाँ पर थ्री डायमेंशनल है तो जेड एक्सिस भी आता है तो उसको भी ले लो, z minus zero the whole square. क्या किया मैंने, एक्स में से जीरो माइनस किया, वाई में से जीरो और जेड में से जीरो। सॉल्व करोगे तो क्या आएगा, square root x minus zero is x, x the whole square, y minus zero is y the whole square, z minus zero is zero, z the whole square. और ये क्या है, लेंथ ओ पी बोल सकते हैं या डिस्टेंस ओ पी बोल सकते हो। तो किसी दो, किसी भी पॉइंट का ओरिजिन से डिस्टेंस निकालना है और वो पॉइंट एक्स वाई जेड है, तो आप सीधा क्या करोगे, रूट करना है आपको, ये जो एक्स है उसका स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर प्लस जेड का स्क्वायर। ये डायरेक्ट है डिस्टेंस निकालने का तरीका, ओरिजिन से निकालना है। जो पॉइंट है उसके कोऑर्डिनेट का स्क्वायर करके ऐड करो और स्क्वायर रूट ले लो। अब distance between any two points, यहाँ से ब्लू ले लेता हूँ। Distance between any two points in space, कोई दो पॉइंट दिया है ए और बी, तो डिस्टेंस कैसे निकालोगे, डिस्टेंस बिटवीन ए बी या length A B, square root लोगे, अब ये किया था वैसे ही, x one minus x two the whole square इस तरह से, plus y one, y one minus y two the whole square plus z one minus z two the whole square, ये हो गया, ठीक है। अब तीसरा देखो, distance of any point from x axis, मान लो वो पॉइंट पी है, इसका एक्स एक्सिस से डिस्टेंस फाइंड करना है, ये जो पॉइंट पी है इसका ये जो एक्स एक्सिस से, एक्स एक्सिस से डिस्टेंस फाइंड करना है, ये डिस्टेंस कितना होगा, तो इसका क्या तरीका एकदम ध्यान से देखना। इसका हम लोग क्या करेंगे कि सपोज पी और ये ए पॉइंट है, समझो P A, so distance P A is equal to root, वैसे ही करो, ये जो एक्स था देखो पहले एक्स था, ये पॉइंट पी है, एक्स एक्सिस से करोगे तो x minus x, x minus x the whole square plus y minus zero the whole square plus z minus zero the whole square. Concept देखो क्या है कि अगर मैं एक्स एक्सिस से डिस्टेंस पता कर रहा हूँ तो ये एक्स का देखो, ये पॉइंट पी का इस एक्स एक्सिस से, एक्सिस से डिस्टेंस पता कर रहा हूँ एक्स से, तो यहाँ एक्स, इसका एक्स है और ये एक्स एक्सिस पे ये जो ए की वैल्यू होगी ये यहाँ से यहाँ तक काउंट करोगे तो ये जो एक्स है वो सेम ही होगा ना। पॉइंट पी का एक्स कोऑर्डिनेट एक्स है तो पॉइंट ए देखो ये परपेंडिकुलर है तो ए का भी एक्स कोऑर्डिनेट एक्स होगा तो एक्स माइनस एक्स हो जाएगा। और इस पॉइंट पर ये जो एक्स एक्सिस है, इस पॉइंट पर ये जो पॉइंट ए है ये x comma zero comma zero होने वाला है, क्योंकि यहाँ वाई और जेड है वो जीरो रहेगा। समझ में आ रहा है, वाई और जेड कोऑर्डिनेट एक्स एक्सिस पर जीरो होता है और यहाँ एक्स है तो x minus x, y minus zero, z minus zero, ये आ गया। तो फाइनली क्या मिला, root x minus x zero, zero whole square zero, y minus zero y, y का स्क्वायर प्लस जेड स्क्वायर। ये होता है किसी भी पॉइंट का एक्स एक्सिस से। अगर यहाँ पर होता है एक्स के बदले वाई होता तो क्या करते, समझो मैं वाई का कर रहा हूँ distance P A from Y, तो क्या होता है वाई माइनस वाई करते और ये एक्स माइनस बाकी जीरो होता, क्योंकि वाई के लिए जो पॉइंट क्या होता, समझो ये वाई है तो वाई के लिए वाई पॉइंट होता, एक्स और वाई जीरो होता, एक्स और जेड, ओके। तो क्या होता है x minus zero the whole square, y minus y the whole square, z minus zero the whole square. तो आंसर क्या आता है एक्स, एक्स स्क्वायर और जेड स्क्वायर, ये वाई माइनस वाई जीरो हो जाएगा, root x square plus z square. तो ये तरीका होता है यहाँ पर डिस्टेंस फाइंड करने का, किसी भी पॉइंट का ओरिजिन से डिस्टेंस, किसी दो पॉइंट के बीच का डिस्टेंस और किसी भी पॉइंट का किसी एक्सिस से डिस्टेंस। इसको यहाँ से कॉपी कर लो और इसको याद रखो, आगे काम आने वाला है। चलो देखते हैं अगला कंसेप्ट। कुछ एग्जाम्पल सॉल्व करके बता रहा हूँ, ध्यान से देखो। इसके बाद हम लोग जो बेसिक्स का कंसेप्ट यहाँ पर स्टॉप करेंगे और 5.1 एक्सरसाइज स्टार्ट करेंगे। यहाँ पर देख लो, find magnitude of B bar. B bar यहाँ पर एक वेक्टर दिया हुआ है आपके सामने और मैग्नीट्यूड निकालना है। किसी भी वेक्टर का मैग्नीट्यूड इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं, दोनों साइड में मोड़ देते हैं। और कैसे निकालोगे, स्क्वायर रूट करना। ये वेक्टर आई जे के के फॉर्म में दिया है। मैग्नीट्यूड निकालने के लिए हमेशा स्क्वायर रूट करो और ये जो आई जे के के साथ कोएफिशिएंट है उसका स्क्वायर करके प्लस करना। जैसे ये फोर, फोर स्क्वायर हो गया, then minus three square, then minus seven square, ये हो गया। देन यहाँ पर क्या आ गया, four square sixteen, minus three square nine, seven square forty nine, minus को स्क्वायर प्लस हो गया, माइनस का स्क्वायर, ओके। सो ये क्या हो जाएगा, देखो sixteen plus nine twenty five, twenty five and fifty को अगर प्लस किया तो सेवेंटी फाइव, बट एक कम है तो सेवेंटी फोर। तो ये क्या है, मैग्नीट्यूड आया, बी बार का ये मैग्नीट्यूड आया, ओके। तो किसी भी वेक्टर का मैग्नीट्यूड निकालना है तो इस तरह से निकालना, आई जे के के साथ जो है ना कोएफिशिएंट उसका स्क्वायर करके प्लस करके स्क्वायर रूट करना। अगला एक एग्जांपल देखते हैं, फाइंड यूनिट वेक्टर। ये क्या है, यूनिट वेक्टर निकालना है along this vector u bar के अलोंग। तो देखो कोई एक वेक्टर है, ये यू बार है, इस यू बार के अलोंग कोई एक यूनिट वेक्टर है। मान लो कि यू बार के along u cap unit vector है, यूनिट वेक्टर को इस तरह से कैप देना, टोपी, ओके। तो उसका फॉर्मूला क्या होता है, किसी भी वेक्टर के अलोंग जो यूनिट वेक्टर होता है वो कैसे आता है, उसी वेक्टर को डिवाइड करना, जो वेक्टर है यू बार उसको उसके मैग्नीट्यूड, यू बार के मैग्नीट्यूड से ही डिवाइड कर देंगे। सपोज मुझे एक वेक्टर है ए बार और इसके अलोंग मुझे यूनिट वेक्टर निकालना है, तो मैं क्या करूँगा, समझो ये ए बार है और इसके अलोंग में एक यूनिट वेक्टर है ए कैप, इसकी वैल्यू निकालनी है। तो ए कैप कैसे निकालूंगा मैं, इसी वेक्टर को इसी के मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर दूंगा तो यूनिट वेक्टर आ जाएगा। कंसेप्ट याद रखो हमेशा के लिए। तो ये यू कैप है, यूनिट वेक्टर कैसे आएगा, ये जो वेक्टर है eight i plus three j, क्या है eight i plus three j minus k, इसका मैग्नीट्यूड से डिवाइड करो। बट मैग्नीट्यूड कैसे निकालेंगे किसी वेक्टर का, अभी मैंने सिखाया था ना बी बार का मैग्नीट्यूड, तो ये पहले मैग्नीट्यूड निकाल लेना चाहिए था। चलो मैं साइड में करके दिखाता हूँ। यू बार का मैग्नीट्यूड क्या रूल था, रूट करो, आई जे के के साथ जो भी है उसका स्क्वायर करो, eight square plus three square plus minus one square. देखो ये माइनस वन, ये माइनस भी लेना चाहिए, हाँ, थ्री एट क्या आ जाएगा देखो, eight square sixty four, three square nine, one का square one, nine plus one ten, ten और सिक्सटी फोर सेवेंटी फोर, तो क्या है रूट सेवेंटी फोर, ये भी रूट सेवेंटी फोर, इसका मतलब हर बार आएगा रूट सेवेंटी फोर, ऐसा नहीं है, ओके, कभी ये कोइंसिडेंटली आ गया। चलो अब ये रूट सेवेंटी फोर जो यू बार का मैग्नीट्यूड आया यहाँ रख दो रूट सेवेंटी फोर। अब ये सॉल्व नहीं होगा बट आपका जो यूनिट वेक्टर रिक्वायर्ड था वो आ चुका है। So this is the value of unit vector along u bar. समझे कैसे करना है, बहुत आसान है, वेक्टर करोगे बहुत मजा आएगा, खाली बेसिक कंसेप्ट याद रखो। इसके बाद और एक बेसिक का मैं वीडियो डालूंगा जिसमें डॉट प्रोडक्ट, क्रॉस प्रोडक्ट, जितने भी मल्टीप्लिकेशन होते हैं ना, बहुत मजेदार है, इंटरेस्टिंग है। एक एग्जांपल और देखते हैं, चलो। Show that vectors are parallel. यहाँ पर ए बार एक वेक्टर है और एक बी बार वेक्टर है, दोनों को पैरेलल आना। मैंने आपको बताया है कोई भी दो वेक्टर पैरेलल या तो कोलिनियर कब होगा, जब उसका लीनियर कॉम्बिनेशन होगा, ओके, या स्केलर मल्टीपल होंगे एक दूसरे के। चलो ये जो बी बार है देखो, इस बी बार में से अगर मैं माइनस टू कॉमन लेता हूँ, सब में देखो टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू फोर ज़ा एट है, टू है और माइनस पहले तो माइनस टू कॉमन लिया तो क्या जाएगा टू टू ज़ा फोर, टू आई बच गया, माइनस कॉमन आया तो प्लस का माइनस हो गया, सिक्स में से टू आया तो थ्री हो गया, three j cap, minus common लिया तो प्लस फोर हो गया, अरे माइनस कॉमन लिया तो प्लस टू फोर ज़ा फोर के आ गया, ओके। अब देखो b bar is equal to minus two, ये जो ब्रैकेट है ध्यान से मैच करो, क्वेश्चन में ये जो था two i minus three j plus four k दिख रहा है ये, और ये देखो दोनों सेम है, इसकी वैल्यू किसको इक्विवेलेंट है ए बार को, तो ये जो है इसको रिप्लेस कर दो ए बार से। सो क्या आ गया b bar is equal to minus two times a bar, मतलब जो बी बार है वो ए बार का स्केलर मल्टीपल है, समझे, मतलब ये पैरेलल है, प्रूफ हो गया। इसको ऐसे भी कर सकते हैं, माइनस टू ए बार यहाँ पर आया तो plus two a bar plus b bar is equal to zero, तो आ गया ना लीनियर कॉम्बिनेशन। क्या था याद आ रहा है, ये था देखो M a bar plus N b bar is equal to zero. कोई भी ए बार और बी बार अगर दो वेक्टर है उनका लीनियर कॉम्बिनेशन स्केलर मल्टीपल होता है तो जीरो। आप बोलोगे बी बार के साथ तो एन कहाँ है, अरे बी बार के साथ एन होता है, यहाँ बी बार के साथ कुछ नहीं तो वन है, वन, ए बार के साथ टू है, लीनियर कॉम्बिनेशन है। यहीं से पता चलता है जो बी बार है वो ए बार का माइनस टू टाइम्स है, मतलब डायरेक्ट पैरेलल हो गया। तो hence it is prove that these are parallel. मैंने जितना बेसिक कंसेप्ट बताया उतना अगर आपने किया होगा अच्छे से तो आपको आ जाएगा। आपको बताते हुए खुशी हो रही है कि जो 5.1 एक्सरसाइज है उसके पहले बहुत सारा बेसिक्स दिया हुआ है। मैंने अपने एक्सपीरियंस और अपने इतने साल के 16 ईयर के टीचिंग के अकॉर्डिंग आपको जो वेक्टर है बहुत सिंप्लीफाइड करके दिया है। अगर आपको जो एक एक पेज समझाने जाऊँ इस वेक्टर चैप्टर का जो स्टार्टिंग के पेजेस हैं कम से कम सात आठ पेजेस बेसिक ही दिया है, तो वो करने जाए तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। मैं इसलिए आपको कंप्यूटर से चाहे तो मैं करके दिखा सकता हूँ कि एक एक पेज कंप्यूटर की स्क्रीन पर लाना और उसको पूरा मैं पेन से समझाना अच्छे से कर सकता हूँ, एक एक लाइन टू लाइन मीनिंग बताना, बट उसमें आप कंफ्यूज हो जाओगे, ज़्यादा टाइम लगेगा। और ये जो बोर्ड पे बता रहा हूँ ये क्या मैं रट्टा मार के नहीं बता रहा हूँ, पढ़ के नहीं बता रहा हूँ, ये जो मैंने सिक्सटीन ईयर्स में पहले मैं जो पढ़ता था और अभी इतने सालों से पढ़ा रहा हूँ, तो हमको ये Vectors पूरा जबान पर है, एकदम याद है, उस तरीके से बता रहा हूँ। ओके, तो ये मत सोचना कि सर टेक्स्ट बुक में से पढ़ के बताओ, टेक्स्ट बुक में से पढ़ के तो कोई भी बता सकता है। ऐसे बोर्ड पे मैं आपको डायरेक्ट आके पढ़ा रहा हूँ और मेरे तरीके से आप पढ़ोगे और याद करोगे तो ज़रूर ये वेक्टर चैप्टर आपको बहुत ईजी लगेगा। अभी तक तो देखिए हमने थियरी, जब एक्सरसाइज सॉल्व करवाऊंगा तो आपको और मज़ा आएगा कि अरे वाह, देखने में तो इतना टफ चैप्टर लग रहा था, बट ये इतना ईजी चैप्टर है वेक्टर। यस, बट जिसको कंसेप्ट समझ में नहीं आएगा, बेसिक्स नहीं मालूम होंगे, छोटी छोटी बातें जो मैंने बताई वो नहीं मालूम होगा, आई जे के और एक्स एक्सिस वाई एक्सिस, तो उसको लगेगा बाप रे ये कौन सा चैप्टर है, ऑप्शन में डाल दो। तो मैं गारंटी देता हूँ आपको बहुत ईजी लगेगा। चैप्टर थोड़ा लेंथी है, चार पांच एक्सरसाइज है, थोड़ा थियोरेटिकल है, मैथ्स वन वाला, इंटीग्रेशन जैसा नहीं है, डेरिवेटिव जैसा नहीं है, लेकिन है इंटरेस्टिंग, अलग टाइप का है। तो आप ये चैप्टर पूरा सीख लेंगे। मैं फटाफट डेली रोज लेक्चर दूंगा, टेंशन मत लो। और ये पहला बेसिक तक, नेक्स्ट जो कल लेक्चर आएगा वो फर्स्ट एक्सरसाइज का आएगा। चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर कर लो, वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, और अगर आपको लग रहा है कि बहुत यूजफुल है तो अपने दोस्तों में जरूर शेयर किया करो। चलो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।